दो दिसंबर का दा हिंदू न्यूजपेपर और पी आईवी का इंपोर्टन करंट अफियर्स हमारा करंट अफियर्स आपके सभी एक जामे को लिए काम का रहेगा और फिरी में पीडियेफ टेलिग्राम चैनल पे अवलेबल होती हैं तो लीज़े स्टार्ट करते हैं सब से पहले बात करेंगे भारत के महतपून पर 210 धर्रे मतलब जो पास हैं हमारे इंडिया के important जो पास हैं उनके बारे में बात करेंगे क्योंकि आज न्यूजपेपर में चर्चा में आया था जोजीला पास जोजीला जो दर्रा है वो और ये पढ़ता है बिल्कुल जम्मू कश्मीर में ठीक है तो बिल्कुल हमें याद रखना है यहाँ पे जो भारत के महतपून परवतिये दर्रे हैं जैसे की खारदूंगला जोजीला और रोहतांग ठीक है ये बहुत इंपोर्टन्ट है रोहतांग भी काफी चर्चा में रह जोजीला और खारदूंगला के बारे में बात करें या बिल्कुल जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेंगे नाथूला वेरी वेरी इंपोर्टन्ट फोरोल एक्जामिनेशन सिक्किम में है काफी चर्चा में रहता है और चांगला पड़ता है लदाक में तो ऐसे ही हमारे ज कौन सी चीज कौन से क्या दर्रे कहां कहां पर पड़ते हैं ठीक है फिजिकल मैप देखा करो नेक्स्ट गाइज हम बात करेंगे यहां पे प्लास्टिक संधी वारता के बारे में देखो प्लास्टिक संधी वारता की बात करें तो बुसान दक्षिन कोरिया के यहां पर यह रहती है और ये विफल हो जाती है इसी बात को लेके बिलकुल ये चर्चा में आता है बुसान नाम की जो जगह है दक्षिन कोरिया में कई बार ऐसा होता है एक्जाम में प्लेस इन न्यूज करके पूछ लेते हैं कि भाई ये प्लेस रिसेंटली चर्चा में था तो ये कौन स क्या देश में पड़ता है तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है बुसान दक्षिन कोरिया में पड़ता है नेक्स्ट हम बात करेंगे राय थू भरोसा योजना देखो ये योजना जो है ये तेलंगाना की योजना है यहांके चीप मिनिस्टर ने कहा है कि इस योजना के है जैसे या बैंक की जो एक्जाम होते हैं उनमें ऐसी चीजें डिरेक्ट पूछेते हैं और देखने को मिल जाती है ठीक है नेक्स्ट हम बात करेंगे एड्स के बारे में 2010 की तुलना में 2023 में नए हैचाईवी संकर्ण में संकर्मन में 44% की गिरावट देखने को मिली है 244 लाख लोग एचाईवी से पिडित थे जिसमें 3% बच्चे थे ठीक है मतलब 2023 का इस डाटा था इसमें ये मेंशन था कि इतने लोग एचाईवी से पिडित थे और इसमें 3% जो है वो चिल्डरन है ठीक है जिनकी उमर 15 साल से कम है एड्स से बात करें तो देखो एड्स से निपटने से संबंदीत है तो बिल्कुल आपको इसका बारे में पता होना चाहिए ध्यान रखना है नेक्स्ट गाईज हम बात करेंगे यहाँ पे कोल गेट पामोलिव इंडिया के सीओ और एमडी जो है परभा नर सिमन ये बिल्कुल चर्चा में थे पेपर में तो याद रख लेना क्योंकि ऐसे वाले सवाल जो है वो डिरेक्ट बैंक के जो पेपर होते हैं उनमें देखने को मिलते हैं हम जल्द ही आपके लिए बैंकिंग सीरीज लेके आएंगे जिसमें पूरे महीं पूरे वीक की जो सीरीज रहेगी बैंक से रिलेटेड जो करंट अफेर रह कि मैं गुजराती हूँ जबकि ये डारेक्ट भारत से बिल्कुल यहां नहीं आये हैं इनके पैरेंट्स 1970 के अगर बात करें तो 1970 के टाइम पे इनके पैरेंट्स आइधिंक यूगांडा और तंजानिया से बिलोंग करते थे और 1970 में वो कैनेड़ा के थुरू अमेरिका चल बहुत गर्वांद्वित बात होती है कि देखिए भारत का और दूसरे देशों में यहीं अंतर है कि हम लोग अपनी मिट्टी को नहीं भूलते हैं ठीक है नेक्स्ट हम बात करेंगे जैशानी ICC के अध्यक्स का पधभार समाला है ICC की कई बार ऐसा होता है SSC के जो पेपर ह ऐसा बिल्कुल भी नहीं है तो ऐसी छोटी चीजों को बिल्कुल आपको याद रखना है देखो कई बार ऐसा होता है हम यह सोचते कि यह तो हमें पता है लेकिन हम ऐसा करके छोटी चीजों को छोड़ देते हैं तो बिल्कुल हमें नहीं छोड़ना है ऐसे ही आपको BCCI जो सेड्यूल नहीं थी ये होनी चाहिए थी इसका आयोजन अलमाटी कजाकिस्तान में होना था लेकिन किसी कारण से ये कैंसिल हो गई और आप भारत में 3-10 दिसंबर तक होगा तो आपको बिल्कुल ये ध्यान रखना है ठीक है उसके बाद में गाईज हम बात करेंगे यहाँ प बिल्कुल देख लिया करो तो इसको एक बार अच्छे से पढ़ लेना ठीक है दूसरा देखो जो बच्चे बैंक एक्जाम की तेहरी करते हैं आपके लिए बात ऐसी है जी एस्टी कलेक्शन किसी महिने में अगर हाईयर होता है तीन-चैर महिने का आपको पता होना चाहिए क्योंकि देखो इसथी जो हैं यह डियरेक्ट पेपर में देखने को मिलती है बैंक स्पेशली जो पेपर होते हैं उन में तो आपको इन चीजहों का धयान रखना है कि इस measured क् seemingly ऑ Week तो यह चीज आपको बिल्कुल ध्यान रखनी है ठीक है फिर भी देखें आपका कोई सजेशन कोई रहता है नो डाउट बिल्कुल स्वागत है आप सभी का और कोई सजेशन सुजाओ आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता सकते हो मिलेंगे नए दिन के साथ विश यू ओल बेस्ट जहिन